नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि वालों, अकेले पड़ गए हैं, बुरा समय चल रहा है, पर घबराइएगा मत, क्योंकि अगर आप घबरा गए तो आपको कौन संभालेगा, आपके अपनों का कौन संभालेगा। ये जो वक्त है ना, कभी किसी का सगा नहीं होता, अपने ही हिसाब से चलता है, सगा बनाना पड़ता है। तो ऐसे में जब बुरा समय चले तब आप क्या करें कि आपके ऊपर जो तमाम दुष्प्रभाव है वो समाप्त हो जाए, आपके अंदर एक पॉजिटिव फीलिंग आए, आप जीवन में कुछ बेहतर कर पाएँ। जब भी आप अकेले होते हैं इस समय दिमाग बहुत शांत होता है, आप खुद से ही मिलते हैं। बाकी लोगों के साथ जब होते हैं तो दिमाग बहुत जगह घूमता रहता है, लेकिन जब अकेले होते हैं तब आप खुद से मिलते हैं, आपको पता चलता है आप कैसे हैं, आपके अंदर क्या है और लोग आपके बारे में क्या समझते हैं। लेकिन यहाँ पर जब आप पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि आप में वो काबिलियत है जो शायद किसी में नहीं है, तो क्यों ना हम उस काबिलियत का सही इस्तेमाल करें। बैठे मत रहिए, बिना मतलब के अगर आप बैठे रहेंगे तो मन में हजार तरह के विचार चलेंगे। आपने पुरानी कहावत सुनी होगी, बैठा न रह कुछ किया कर, पजामा फाड़ कर सिया कर। तो ये क्या पजामा फाड़ कर ही सीना है? नहीं, कहने का तात्पर्य है अगर कोई काम नहीं है फिर भी काम ढूंढो और करो, ताकि आप बिजी रहें, आप में जो हुनर है, आप में जो काबिलियत है वो निखर कर सामने आए। और जब भी आप खाली बैठोगे, अकेले रहोगे तो खाली दिमाग शैतान का ही घर होता है। दिमाग में तमाम तरह के नकारात्मक भी विचार चलती है, कभी-कभी सकारात्मक भी चलती है, लेकिन अकेले में लोग पॉजिटिव कम और निगेटिव ज़्यादा हो जाते हैं। हालांकि अकेलापन कभी-कभी आपको एक सही मार्ग बताता है, सही दिशा में चलने को प्रेरित करता है। तो ये अकेलापन आखिर जीवन में है क्या भला? क्या करें कि इस अकेलेपन से आपको छुटकारा मिल जाए? क्या करें कि आप बहुत आसानी से जीवन में आगे बढ़ जाएं, आपकी एक पहचान बने, आप लोगों के सामने आएं। इस समय का सदुपयोग कीजिए ना। आपको पढ़ाई पढ़ने का शौक़ है तो आप अच्छी अच्छी पुस्तकें पढ़ सकते हैं। आपको पेंटिंग करने का शौक़ है, आप पेंटिंग बनाइए ना। हो सकता है इतने दिनों के अंदर आपका हाथ बहुत ही दक्ष हो जाए और आप चीज़ें बेहतर तरीके से कर पाएँ। आपके जो भी अंदर हुनर हैं, आप अपनी काबिलियत पहचानिए। आपके कुछ सपने तो रहे होंगे, उन सपनों को जीना शुरू कीजिए। कभी-कभी होता है हम अकेले होते हैं, अकेलेपन के शिकार होते हैं, यानी कि अपनों के बीच भी कभी-कभी हम अकेले पड़ जाते हैं, क्योंकि इस समय हम खुद ही सबसे कट जाते हैं। अगर हम चाहेंगे तो हर किसी का साथ लेकर जीवन में एक सही राह हमें मिल सकता है, क्योंकि कभी-कभी हमें लगता है कि हमारे बड़े हमें समझ नहीं पा रहे, पर ऐसा नहीं है। वो चाहते हैं कि आप इसी बहाने थोड़ा तरक्की तो कर लो, आप इसी बहाने आपको कोई बात हर्ट कर जाए, लेकिन वो हर्ट करने का तरीका पॉजिटिव लें आप और आप एक सही मंजिल तक पहुंच जाएं, जीवन में सफलता आपको मिल जाए।
हर माता पिता भाई बहन का ये सपना होता है कि आपको जीवन में सफलता मिलने से उनका भी तो सीना चौड़ा होगा ना। तो ये चीज़ें बहुत मायने रखती है। जब भी वक्त बुरा चले, जब भी आपको लगे जीवन में बहुत स्ट्रगल बढ़ गया है, बहुत संघर्ष हो रहा है, तब देखिए एक बात हमेशा ही याद रखिए, जब आप किसी चीज़ को पा लेते हैं, आप अपनी मंजिल को पा लेते हैं, तब आपके सिर्फ अपने ही नहीं, पड़ोसी भी और पूरा कुनबा भी आपके साथ होता है। लेकिन जब आप संघर्ष करते हैं उस समय कोई नहीं होता है। तो व्यक्ति अपना मार्ग खुद बनाता है, अपने भाग्य को खुद अपने बलबूते पाता है या फिर भाग्य को बेहतर करता है। तो ऐसे में ये मत सोचें कि कोई आपका साथ देगा, कोई हाथ पकड़कर आगे बढ़ा देगा। नहीं, इस समय आपको खुद अपने आप को संभालना है और अपने हुनर को पहचान कर आगे बढ़ना है। आप विद्यार्थी हैं, पढ़ाई पे फोकस करें, बहुत मेहनत करें, हंड्रेड परसेंट नहीं अपना दो सौ परसेंट दें, ताकि जरा सा के लिए एक अंक दो अंक के लिए आप चूक न जाएं। दूसरी तरफ देखिए, हमेशा ही एक बात हम ध्यान में रखिए कि अब ये ज़रूरी नहीं है कि आपका जो लक है, आपका जो भाग्य है, वो हमेशा ही आपके ऊपर कृपा बरसाता ही रहेगा, क्योंकि बहुत बार आपको मेहनत करके अपने भाग्य को पाना होता है। बहुत बार जीवन जिन जो आप जीते हैं ना, ये आपका तजुर्बा ही आपका भाग्योदय भी करता है। तो यानी किस्मत के भरोसे बिल्कुल भी मत बैठिए, आप कर्म करते जाइए, कर्म प्रधान हो जाइए और फिर देखिए आपकी किस्मत कैसे चमकती है। वैसे तो आप पर शनिदेव की ढैया चल रही है जुलाई 2022 तक, लेकिन इस समय आप कर्म प्रधान होते हैं तो किस्मत यकीनन चमकेगी। जीवन में ये मत सोचिए कि आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं मिला है, कुछ पाए ही नहीं है, सिर्फ आपने खोया है, बहुत मेहनत के बाद भी वही है। ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए। कौन जाने किसका किस्मत कब पलट जाए, कब चमक जाए। और आप तो मिथुन वालों बस ये समझ लें कि बुध की राशि है तो बुध देव की कृपा तो आप पर बरसती ही है और आपकी टैलेंट के क्या कहने, बहुत बुद्धिमान होते हैं आप। बस थोड़ी सी दुविधा है जो आपको कभी-कभी भटका देती है, पर अगर आप ठान लें कि कोई काम करना है तो वो आप किए बिना रहते ही नहीं हैं। तो जीवन में आप जैसे हैं सबसे बेहतर हैं, सबसे सर्वश्रेष्ठ हैं, ये आप मान के चलिए और आगे बढ़िए। फिर देखिए मंजिल कितनी आसानी से आपको मिलती है। कभी भी उम्मीद का दामन मत छोड़िएगा। जिस दिन आप उम्मीद छोड़ देते हैं उस दिन बिना लड़ाई लड़े ही आप हार जाते हैं। जब तक आप लड़ाई नहीं लड़ेंगे तो हार और जीत कैसा। जो लड़ेगा ही नहीं वो तो हारा हुआ इंसान है। जो लड़कर हार भी जाए तो कम से कम लड़े तो अपने लिए। तो यही चीज़ें होनी चाहिए। जीवन में मंजिल को पाने के लिए आपको थोड़ा प्रयास तो करना होगा। बिना मेहनत किए, बिना आप जब तक पढ़ना आप सीखते नहीं हैं, तब तक आपको शब्दों का मतलब भी पता नहीं होता। तो आप पढ़ना सीखे तभी तो यहाँ तक आए। तो उसी प्रकार आप अपने जीवन में जो भी करना है उसके लिए मेहनत करें। आप जितना मेहनत करेंगे उतना ही करीब अपने मंजिल के आप और करीब होते चले जाएंगे। उम्मीद मत छोड़िए, क्योंकि कमज़ोर आप नहीं हैं, वक्त कमज़ोर है। और ये वक्त एक ना एक दिन तो बदल ही जाएगा, ये भी अपने ही रफ्तार से चलता है। बस जैसे आप मेहनत करते हैं करते रहें। जिस दिन आपका किस्मत करवट लेगा उस दिन सबसे आगे आप होंगे। और यही इसी चीज़ के आप हकदार भी हैं कि एक दिन ज़िंदगी में आप सब कुछ पा ही लें। हर किसी को अहमियत देना चाहिए। अब ये नहीं है कि वक्त ख़राब है तो वाणी में कड़वाहट आ गई, झुंझलाहट आ गई, क्योंकि देखिए अच्छे होंगे आप तो हर कोई साथ देगा, आप बुरे हो जाएंगे तो कोई साथ नहीं देगा, कोई बात भी नहीं करेगा। और आपका एक शब्द सबके लिए बहुत मायने रखता है। आप अच्छे से बात करेंगे तो बदले में अच्छी ही चीज़ें पाएंगे। हर किसी का मूड फ्रेश रहेगा, लेकिन एक शब्द गलत मुंह से निकलेगा, हर किसी का मूड ख़राब हो जाता है। तो ये चीज़ें आपके हाथों में है। आप क्या करना चाहते हैं, आप क्या करते हैं, ये सब कुछ बहुत मायने रखता है और यही चीज़ें आपको आगे भी बढ़ाता है। रिश्तों में पारदर्शिता रखिए, बिल्कुल खामोश रहिए। अब ऐसा नहीं है कि हर कोई आपके मन की तरह ही बातें करे, कभी-कभी मन के विरुद्ध भी बातें होती है, तो उनको सुनना चाहिए, समझना चाहिए, कभी-कभी इग्नोर भी करना चाहिए, कभी-कभी सुनकर मुस्कुरा भी देना चाहिए, चाहे वो बातें आपके विरुद्ध ही क्यों ना हो। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि खामोश रहिएगा तो रिश्ते बहुत ही सुकून देंगे। जिस दिन आप छोटी-छोटी बातों को तूल दीजिएगा उस दिन रिश्ते भी बिखर जाते हैं, और रिश्ते बिखरना का मतलब बहुत चोट लगना, आप लगभग हार मान जाते हैं इस समय, तो आपको हार नहीं मानना है। आप वैसे भी मिथुन वाले हार मानने के लिए नहीं बने हैं, ये हर हाल में जीतना ही जानते हैं। ज़िंदगी को हमेशा ही आप अपने चरित्र हो या आपकी लाइफ हो, हमेशा ही क्लीन रखिए, बिल्कुल आईने की तरह चमकाकर। क्योंकि जब भी आईने में आप अपनी अपने आप को भी कभी निहारें तो आपको ये लगे आप मुस्कुरा रहे हैं, आप बिल्कुल कभी जीवन में भटक भी जाए रास्ता तो खुद ही रास्ते को बदलिए, रास्ते को सही गति पर दीजिए और खुद को गति दीजिए कि वो रास्ता ही खुद बदल जाए। क्योंकि ये जो आईना होता है ना, आपके आपके अक्स को बताता है, और लाइफ को भी बिल्कुल ऐसा ही बनाना चाहिए। आप मुस्कुराएंगे तो आपका जो अक्स है वो भी मुस्कुराएगा दिल से, आप दुखी होंगे तो वो भी दुखी होगा। तो क्यों ना इस समय का जो बुरा समय चल रहा है, जब अकेले पड़ जाएं तो इसे एक सही गति दें, सही आयाम दें, अपने सपनों को साकार करें, अपने आप को पहचानें, अपनी काबिलियत को पहचानें और उसे धरातल पर लाएं। खाली मत रहिए। जिस दिन आप खाली बैठे रहेंगे, जिस दिन आप कुछ नहीं करेंगे, उस दिन आप डिप्रेशन में भी जा सकते हैं और ये डिप्रेशन बहुत बर्बाद चीज़ है, बहुत गड़बड़ चीज़ है। दुनिया का कोई भी डॉक्टर, बड़े से बड़े लोग भी आपको बाहर नहीं निकल पाएंगे। यहाँ से खुद आपको बाहर निकलना है, तो समय का सदुपयोग करें। बार बार हम कह रहे हैं समय का सदुपयोग करें। हर हर महादेव।